नमश्कार दोस्तों, एक पुरुष और एक स्त्री जब बिकते हैं तो दोनों की बिकने में बहुत अंदर होता है। जब पुरुष बिकता है तो उसकी जितनी ज्यादा कीमत लगती है, उसका मान, समान, रुथवा उतना ही बढ़ जाता है। लेकिन जब एक इस्त्री बिखती है तो वैश्या कहलाती है पुरुस अगर किसी पर इस्त्री पर नजर रखता है तो पतित नहीं होता लेकिन इस्त्री अगर किसी के बारे में सोच भी ले तो पतिता कहलाती है उसने जो खुद को बेचा तो धंदे वाली कह दिया उसने जो खुद को बेचा तो धंदे वाली कह दिया पर तुम जो रोज बाजार में बिखते रहे कभी सोने में कभी चांदी में तुलते रहे कभी एसी कभी कार के बदले में मिलते रहे तुम्हारे मोल को मैं क्या नाम दू इस खरीद परोप्त को क्या अंजाम दू इस उसको बेचा तब भी मूसिये थी जब उसको किसी ने खरीदा तब भी मूसिये थी वो तब भी सजी थी वो अब भी सजी थी वो अब भी सजी थी उसके हालात में न कोई अंतर रहे कभी अस्तित्व बचाने को, कभी अस्मत बचाने को, वो तब भी जुकी थी, वो अब भी जुके उसका मोल था सुन्दर जिस्न गोरा रंग, साथ में कुछ जिग्रियां और पैसे संग जिनके पास था, उन्हें जोड़े मिले, जिनकी किस्मत थी उनसे रूठी, उनकी राह में सरफ रोड़े मिले वो बिग गई, वो बिग गई, पर मन नहीं उसने बेचा, जिस्म बेचा, बगर रूख को ना खरोंचा तुमने जो पान खाकर उसकी दीवार पर थूखा, उसमें दिख रहा था तुम्हारा किसी और से धोखा उसने जो किया, वो खुले आम किया, अस्तित तो बचाने की लड़ाई में जिस्म को जौब दिया पर तुमने तो कितनों के विश्वास में थी सेंध लगाई पर तुमने तो कितनों के विश्वास में थी सेंध लगाई उन में से एक वो भी थी चो लाखों लाई और खुद को तुम्हें सौब दिया होटों पर जूटी मुस्कुराहट रखकर एक बाजार में खड़ी थी और एक घर में दोनों का मनसूबा था सिर्फ तुम्हेरे जाना क्योंकि ना उनके दर्ज से तुम्हारा कोई वास्ता था और ना था उनके दिल तक पहुँचने का कोई इरादा अब क्या कहुँ इस से ज्यादा तुम्हारी भूप तो दौनों ने मिटाई एक ने पैसा पाया दूसरी घर का सुकून ले आई पंक्तियां कैसी लगी ये प्लीज कमेंट बॉक्स में बताईए और वीडियो को लाइक कीजे शेयर कीजे और आप प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजे और वेल आइकान को प्रस कीजे थाइक यू